Hello myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी एक homeopathic medicine जिसका नाम है लीडम। मैं आपको बताऊँगी कि इसके स्फेयर ऑफ एक्शन क्या क्या है, इस मेडिसिन को आप किस कंडीशन में यूज़ कर सकते हो और कहाँ कहाँ पे इसके बेनिफिट्स आप देख सकते हो। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लीडम एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसका कॉमन नेम है मार्श लेब्राडोर टी, या फिर आप इसको वाइल्ड रोज़मेरी भी कह सकते हो। लीडम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अगर किसी पर्सन को वूंड हुआ हो या फिर कोई इंजरी हुई हो तो ऐसी कंडीशन के लिए मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वूंड्स भी जो पंक्चर्ड वूंड होते हैं उसके लिए ही ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी मेडिसिन है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। पंक्चर्ड वूंड का क्या मतलब हुआ? जैसे कि अगर किसी इंसेक्ट ने आपको बाइट कर लिया हो या फिर किसी फॉर एग्जांपल किसी मधुमक्खी ने आपको काट लिया हो, उसके बाद आपको स्वेलिंग हुई हो, बर्निंग हुई हो, हो सकता है उसी जगह आपको कोई इन्फेक्शन हो गया हो, तो ये एक पंक्चर्ड वूंड का एग्जाम्पल है। इसके अलावा कोई इंसेक्ट ने अगर आपको काट लिया हो तो ये भी एक टाइप का पंक्चर्ड वूंड हुआ। कई बार ऐसा देखा जाता है कि लोगों को कांटा चुभ जाता है तो उस कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हो। लीडम आप उस कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हो जब जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ बहुत ज़्यादा स्वेलिंग होने लग जाए, ब्लूइश डिस्कलरेशन होने लग जाए। इसके साथ ही साथ जो स्किन है वो टच करने में कोल्ड होना चाहिए। कई सारी मेडिसिन है वो जब वार्म स्किन होती है, वार्म फीलिंग आती है, तब जाके उस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। लेकिन लीडम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि वहाँ पे जो अफेक्टेड एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा कोल्ड होता है, कोल्ड वहाँ पे सेंसेशन आते हैं। अगर किसी पर्सन को अफेक्टेड एरिया में आप वार्म एप्लीकेशन दोगे तो उसकी जो कंडीशन है वो और भी ज़्यादा वर्स्ट हो जाएगी, तो इस कंडीशन में भी आप ये मेडिसिन दे सकते हो। इसके अलावा लीडम आप इंजरी में भी दे सकते हो। अगर किसी पर्सन को पंक्चर्ड वुंड के बाद वहाँ पे सेप्टिसीमिया हो रहा है, सेप्टिक कंडीशन फॉर्म हो रही है, पस फॉर्मेशन हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप ये मेडिसिन दे सकते हो। पर्सन को एग्रावेशन होगा वार्म से, जैसे कि अगर वार्म रूम में है या फिर उसको कोई भी आप वार्म एप्लीकेशन दोगे तो उसको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने लग जाएगी। कोल्ड एप्लीकेशन से पर्सन को बहुत ही बेटर फील होने लग जाएगा, तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट सिम्टम है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को जॉइंट में इन्फ्लामेशन हो रही है, जॉइंट में पेन होता हो, स्टिफनेस फील होती हो, तो ऐसी कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा कई सारी रूमेटिक प्रॉब्लम्स होती है जहाँ पे लीडम बहुत ही अच्छा वर्क करती है, जैसे कि आर ए, अगर किसी पर्सन को रूमेटॉइड आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, स्पेशली अगर स्मॉल जॉइंट्स में बहुत ही ज़्यादा पेन रहता हो, स्टिफनेस रहता हो, इसके अलावा अगर पर्सन को बहुत ही ज़्यादा कोल्ड सेंसेशन आते हो और वार्म से प्रॉब्लम होती हो, तो ऐसे कंडीशन में आप ये मेडिसिन दे सकते हो। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को गाउट की प्रॉब्लम है, यूरिक एसिड बहुत ही ज़्यादा बढ़ा रहता हो, तो ऐसी कंडीशन में भी आप ये मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा लीडम को आप स्प्रेनिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इस मेडिसिन को अगर किसी को स्किन में बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है तो ऐसी कंडीशन में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो।
सो फ्रेंड्स, आप इस मेडिसिन को 30 और 200 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हो। अगर आप इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी में यूज़ करते हो तो आपको इस मेडिसिन को दिन में तीन बार लेना होगा। थ्री ड्रॉप आपको लेना होगा डायरेक्ट टंग के ऊपर। और अगर आप इस मेडिसिन को 200 डोज में लेते हो तो आपको इस मेडिसिन को दिन में दो बार लेना होगा, फोर फोर ड्रॉप्स। तो अगर आप किसी कंडीशन के लिए, किसी डिजीज़ के लिए आप मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.